जय श्री कृष्ण। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कलांचो प्लांट के ऊपर आपको इंस्टेंट कौन सा वर्क करना चाहिए जिससे कि वो मरने से बच जाए। क्योंकि फ्रेंड्स, सावधान हो जाइए, अगर आपने पिछले साल के कलांचो सेव करके रखे हैं मेरी तरह तो वो बहुत जल्दी मर सकते हैं। तुरंत आपको ये काम कर लेना चाहिए। मैं काफ़ी लेट हो गई हूँ, मुझे पिछले महीने ही ये वर्क कर लेना चाहिए था, लेकिन कुछ सिम्टम्स दिखे तो वर्क करें, क्योंकि प्लांट में भी कुछ प्रॉब्लम होती है तो ही वो काम उसके ऊपर किया जा सकता है। इसीलिए फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। और आपसे बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुँच सके और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, पशुपतिनाथ प्लांट नर्सरी। फ्रेंड्स, तो ये है मेरे पुराने पिछले साल के सेव किए हुए अलग-अलग कलर के अलग-अलग पॉट हैं, तो अलग-अलग कलर के कलांचो हैं। और फ्रेंड्स, अब इनके ऊपर आपको इंस्टेंट एक वर्क है जो करना है। देखिए, कुछ कलांचो की कंडीशन ऐसी है कि सारे लीव्स ड्रॉप हो गई है और फिर से उसी में न्यू ग्रोथ हो रही है। कुछ कलांचो है जो आड़े तिरछे गिरे हुए पड़े हैं, मुरझाए से पड़े हैं, कुछ सूखे से पड़े हैं। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, मैं फटाफट से यहाँ पर वो वर्क करके दिखा देती हूँ आपको। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो जो अच्छी अच्छी कटिंग है वो सारी निकाल लेनी है आपको। जो थिक कटिंग है, जो सॉफ्ट नहीं हो रही है, सॉफ्ट कटिंग मत निकालिएगा, यानी कि जो टहनी है उसकी अगर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो रही है, अंदर से काली पड़ रही है, तो वो मत लीजिएगा और अच्छी हेल्दी कटिंग्स आप निकाल लीजिए इसमें से। क्योंकि कलांचों में अब एक जो काम होने वाला है वो ये है कि बारिश के बाद का जो मौसम होता है उसमें कलांचो बाय रूट्स बहुत जल्दी ख़राब होने लगता है। धीरे धीरे नीचे से टहनी सूखना स्टार्ट होती है और ऊपर अच्छी हेल्दी ब्रांच को भी ख़राब कर देती है। तो ऊपर की तरफ जाते जाते इसलिए हम ऊपर से सारी कटिंग्स निकाल लेंगे और नीचे जो जड़ है वो हटा देंगे। और अब आपको इसकी मिट्टी में फंगिसाइड, थोड़ा सा गोबर का खाद मिक्स करके और जो कटिंग हमने निकाली है वो वापस से लगा देंगे। इस मिट्टी को आपको बार-बार चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इसी में अगर आप गोबर खाद या कोई अदर फर्टिलाइज़र जैसे एनपीके या डीएपी है डाल करके अगर आप मिक्स कर देंगे, लेकिन फंगिसाइड ज़रूर डालिए क्योंकि कलांचो विंटर प्लांट है और इसके लिए फंगिसाइड होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास नहीं है तो पहले फंगिसाइड ले आएँ, उसके बाद ही ये काम करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने गोबर के खाद की जगह डीएपी मिक्स किया है। इसमें जड़ों को मजबूत करने और ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने की क्षमता होती है। तो फ्रेंड्स, ये जो दो वर्क है आपको करना है, एक तो फंगिसाइड का और एक खाद डालने का। कटिंग भी लगाएं तो फंगिसाइड में डिप करके या एलोवेरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप उसके जेल में। और ये जो कटिंग लगाएंगे ना आप, ये एक महीने में ही बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएंगे और बहुत अच्छे से आपको अगले महीने, अगले एक महीने में ये फ्लावरिंग देना स्टार्ट कर देंगे। फ्रेंड्स, ये काम तो वैसे मुझे बारिश के मौसम में कर लेना चाहिए था, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि बारिश का मौसम जाने के बाद वो कटिंग भी अच्छे से हेल्दी सर्वाइव कर जाती है, इसलिए मैंने इंतज़ार किया।
बारिश के जाने का। और अब जो ये देखिए जहाँ पर भी सूखी सूखी टहनी है वो सारी ये पूरी बाय रूट्स ही ख़त्म हो गया है पौधा। अगर ये कटिंग, ये दो कटिंग में पहले नहीं लगाती तो मुझे शायद ये पौधा या ये जो कलर है वो मिलता ही नहीं। तो kalachoe के ऊपर सिर्फ अभी ही नहीं, आगे अगले तीन महीने भी यानी कि जनवरी फरवरी तक भी आप कटिंग लगाते रहिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि इस पौधे में फंगस बहुत जल्दी लगने लग जाती है, क्योंकि कभी ओवर वाटरिंग हो जाती है, कभी जो है खाद ज़्यादा पड़ जाती है, तो ये जो पौधा है वो बाय रूट्स गलना स्टार्ट हो जाता है। गुलाब के पौधे की तरह ही इसका भी नेचर होता है कि ये बहुत जल्दी बाय रूट्स ख़राब होने लगता है। तो फंगिसाइड होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी एक अच्छा फंगिसाइड ला करके आप अपने गार्डन में ज़रूर रखिए, क्योंकि सिर्फ ये ही नहीं, इसके अलावा जो गुलदाउदी होते हैं उनमें भी फंगिसाइड की आवश्यकता होती है। और भी जितने विंटर प्लांट्स हैं, जैसे जरबेरा है, गजानिया है, आप डॉग फ्लावर है, आपके ये डायंथस है, ये सारे इन सभी में, और स्पेशली डायंथस में तो चाहिए ही चाहिए, डॉग फ्लावर में भी। और मेरी बात मानिए तो अगर थोड़ा भी आपका kalachoe सूख रहा है या थोड़ा सा गल रहा है तो उसको मिट्टी में से पूरा बाहर निकाल लीजिए और उसमें से अच्छी हेल्दी हेल्दी कटिंग्स ले लीजिए और सबको ग्रो कर लीजिए। यहाँ पर मैं वही सारा वर्क कर रही हूँ। और जितनी भी ड्राई लीव्स हैं जो इसमें गिरी हुई हैं या ड्रॉप की हुई लीव्स हैं लीव्स हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर एक चीज़ और मैं बता दूँ कि अभी जो है इसकी पत्तियाँ बहुत ज़्यादा झड़ेंगी, क्योंकि मौसम परिवर्तन की वजह से वो होगा, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। अगर पूरी तरह झड़ चुकी है तो उसे थोड़े समय के लिए कुछ भी मत कीजिए, ना कटिंग कीजिए, कुछ भी नहीं, उसे छोड़ दीजिए। जब उसमें न्यू पत्तियाँ आना आपको दिखने लग जाए तो फिर आप उसको धूप में रखिए, फुल सनलाइट में, और उसके बाद उसमें थोड़ा सा डीएपी डालिए। जब थोड़ा घना हो जाएगा ना वो पौधा, फिर उसकी कटिंग काट के लगाइएगा। तो ये चीज़ भी याद रखिएगा आपकी, अचानक से आपको जैसे अगर कटिंग दिख रही है तो लगाइए, लेकिन पौधा बिल्कुल ही पत्तियाँ झाड़ चुका है लेकिन उसने सड़ना या गलना स्टार्ट नहीं किया है तो आप उसे बचा सकते हैं, लेकिन फुल सनलाइट में रखिएगा। कटिंग्स लगाने के बाद आपको कम से कम छः सात दिन इनको सेमी शेड एरिया में रखना है। जब आपको लगने लगे कि हाँ इनकी कटिंग ग्रो होने लगी है तो आपको फिर इन्हें फुल सनलाइट में प्लेस कर देना है। और मेरे ख्याल से वैसे अक्टूबर के एंड में ही मैं इनको फुल सनलाइट में प्लेस कर पाऊँगी, क्योंकि काफ़ी छोटी कटिंग्स हैं। और डीएपी का चुनाव इसलिए किया है मैंने, इस खाद को इसलिए डाल रही हूँ, मैं चाहती तो कंपोस्ट भी डाल सकती थी किसी भी तरीके की, काउडंग कंपोस्ट, किचन कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट, लेकिन डीएपी जो है जड़ों को स्ट्रॉन्ग करता है, यानी कि जो रूट्स बनेगी वो काफ़ी फास्ट बनेगी और बहुत ही हेल्दी बनेगी और बहुत जल्दी फ्लावरिंग शुरू होगी। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस करना मत भूलेगा। आप मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, पशुपतिनाथ प्लांट नर्सरी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्ण।